यह पहले देखा गया था कि नाइरा आर्थिक मदद के लिए कार्थिक से संपर्क करने की कोशिश करती है लेकिन कार्थिक महेंदी समारों में व्यस्त होने के कारण फोन का जवाब देने में विफल रहता है नाइरा उद्दास महसूस करती है क्योंकि वे जल्द से जल्द पैसे की ववस्ता करना चाहती है इस बीच नाइरा किसी एंजियो से संपर्क करने और पैसे की ववस्ता करने की कोशिश करती है लेकिन व्यर्थ में पल लवी के शब्दों को सुनते हुए कार्तिक ने उसे कहराव सरजरी के लिए विद देने का वादा किया अब यहां देखना वाकई दिल्चस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है क्या सरजरी के दौरान कार्तिक और नायरा मिलेंगे यह पहले देखा गया था कि कार्तिक ने वेदिका के स्थान पर नायरा के लिए अपने प्यार को कबूल किया वेदिका अपना धैरे खो देती है और वेदिका के साथ अपनी शादी तोड़ने के घोशना करती है वेदिका बताती है कि कार्तिक एवल नहरा से प्यार करता है और कभी भी इस शादी को नहीं जी पाएगा वेदिका इस प्रकार कार्तिक से शादी नहीं करने का अपना अंतिम्ने नह लेती है हाला कि कार्तिक अपने गोईन का परिवार को नहीं खो सकते इसलिए कार्तिक वेदिका के साथ एक विशेश नित्त करता है जिससे विह अभी भूत हो जाता है कार्तिक का यह विशेश इशारा वेदिका को खुश करता है यह देखना वाकई दिल्चस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है